इस आसमा को देखके दिल में खयाल आया फिर से एक उड़ान भरू और चल बढ़ू इन रास्तोबत जो कहीं तो सुहाने से हैं और कहीं पर डरावने भी है वेलकम बैक टू आई यूट्यूब चैनल मैं आपका दोस्त सूरज कल रात यार बहुत थक गए थे तो बिस्तर पर गिरते ही ऐसी नीदाई कि बस कुछ होश ही नहीं रहा सोए और खो गए एक नए दिन के सपने में शिमला में आते ही एक ऐसी इमेज बन गई कि क्या पता आगे बर्फ हो क्या पता आगे रास्ते खराब हो और हाँ आगे वर्टरफॉल भी तो होंगे तो बस इन सपनों को पूरा करने को दिल में लेकर चल पड़े इन बादलों के बार और सोचामन में आप तो वहीं पहुँच कर देखेंगे कि कैसी है मंजिल तो चलो मेरे साथ आप भी साथ में इस हसीन से पलो को यादगार बनाते हैं कुछ नजारों को और कुछ हम यारों को अपने दिल में बसाते हैं ओहो रुको रुको आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा तो चलो एक काम करते हैं शुरू से सुरू करते हैं ये सफर वित बाकि विया यह यह रोम है वाई पुरा वी दिख्टा है और फिल अच्छार्व एंग बहुती जगए से ब्यूडिफुल है पहली बार तो शुमला ही है शुमला के नाम से भी भी आता है Hello, beautiful इस ब बहुत से बीटYou Allah यू टिन लोगी हम लोग अभी रेडी हो गए है चलने के लिए यिसको बोलते है golden शेव ए गोलन एपलिएगा यहां पर वह ताज होटेल यहां पर इस पॉइंट पर ताज होटेल है और अभी फिलाल सुभे यार खुछ ज्यादा धुन्द हो रही थी कुछ दीख नहीं रहते पार तो इस वज़े से मैं वीडियो भी नहीं बना पाया लेकिन अभी विजबिलिटी थोड़ी बढ़ गई ह अभी विजबिलिटी बिल्कुल जीरो तो अभी हो चुका है नाष्टे का टाइम हम जारे नाष्टे के लिए कल से नहीं थुड़ी तबे तुक्रापती अब भी बहतर है दुखार नहीं है यह हमारे खानी की जुगर इस सूई शॉट और नाइस एस मैं की स्पेशल मैं और अभी जो सांती सांती शंतो है इसके ममी को पता चल चुका है कि यह कहा है और इसको सीधा बोलते है आतुगर अर्टकों में चप्तल चप्पल से पीटोगी तेक है नहीं है तुमकी देखरों किया मूल रहा है मूल रहा है अंसब्स्क्राइब कर दा बही आतने करना है अरे अभी बन वाया कि अभी रिक्पस्ट करते हैं तक बार मिलते हैं आपको आगे शोबाद फोटेजिस करके है और यह भी हमारे है कैसे हैं आप नाइप में आने वाले हैं तो अदो लेट हो गया जालो कोईशन है बागी बाई एक टेनरी और रोम वोड़ा इतने सुंदर है ब भाव लोग है यह ए इतना घर जो है बरफ यह अदिर भरमारी भर मार रहा है ऑभी नीचे भी बहुत से से जाना पॉसिबल नहीं है यहां से पूरा वियू इधर एक बहुत बढ़ा इंक बताया श्का मंदिर रहे और वहां पर बढ़ा और उसके लिए हम लोगों को नीचे यह से रोड जा रही है ऐसे जाना बढ़े लेकिन अभी वह बोल रहे हैं कि वहां जाना सेफ नहीं है तो इस वज़े से हम लोग नहीं जा रहे हैं नहीं तो यहां पर जाने के लिए पहले तो गाड़ी से जाना पड़ता है और लगब लगब फिर उसके बाद 15-20 मिनट का ट्रैकिंग है और गोड़े से भी जा सकते हैं और पैदल भी जा सकते हैं लेकिन मैं प्रिफेर करूंगा जब छोटा ट्रैक है तो यार पैदल जाओ और जो भी सीनरी है उसका बिल्कुल एकदम मजा लेते वे और आपको अच्छा भी लगे जब हम पहाड़ों में आये हैं तो यार यह अज़े यह चीज करते हैं यहां पर पूरा रोड कवर करते हैं यह है कि अब भागी आप देखो अभी तो फिलाल धूप आ गई है अच्छी दूब आरखी है पाड़ों में धूब भी उतनी ही तेज लगती है ठंड जितनी तेज लिक्ते उतनी दूब भी तेज लगते क्य क्या हमारी दिक्कत हो लेकिन यह था कि हम थोड़ा रास्ता बटक यह थे नीचे चाने वाले थे लेकिन भीया जो थे हमारा वेट कर रहे थे ओन रोड पे तो इस वज़े से हम लोग आ गई रात में सई रस्ते पर बनना हम लोग बहुत प्रॉब्लम में भी आसके जो एरिय ना ना कुछ नहीं निकालेंगे अगर निकालेंगे भी तो बागी कोटेश इस वगएर यादे हूं किते सुंदर है अब बहुत अच्छा है यार रात को हम लोग बहुत लेट पहुंचे थे क्योंकि यार फॉगी सीजन है ना बर्साद का मौसम है तो बहुत ज्यादा फॉ जीविल में शायद से थोड़ा से मैं आपको दिखाऊंगा रात का भी वीडियो आप लोग आओ स्क्रीन पे जो फ्लैश हो रहा है नंबर इस नंबर पर कॉंटेट करके आप लोग यहां पर उन्हें से गूगल मैप की लोकेशन लेकर यहां पहुंच सकते हों चलो कि निकल थी तक यह गया लंदे के फैसे निकलने के लिए अभी आभी यह वैसा तो हम लोग सारे पाड़ी हैं लेकर कुछ-कुछ एदिये हैं यहां कि अच्छा लगता है जहां कि नहीं लगता एंगाने लगता है नगता है एक लगता है कैसा लगाए था चीज कही कमी थी बस नीस होती बरफ की कमी थी थोड़ी थी बागि वो नेक्स जून या जुलाई में जब यहां पर बरफ पड़ेगे तो डेफिनली हम लोग यहां पर आएंगे और आपको बरफ कभी नहीं जारा दिखाएंगे अभी फिलाल हम लोग निकल रहे हैं अभी आपको रोड दिखाता और र अब आए यह रास्ता है यहां का थोड़ा सा यार अफ रोड है लेकिन अच्छा है कोई बात नी गाड़ी बगएर सब आराम से आ सकती है कोई इतनी प्राबलम नी और यह विव है इदर यह करना संदर विव है इतना ली अब मैंना आपको बदाई दिया था थोड़ा सा ओ अ क्लाद यह शुर्डा इस रस्त शारी देगा मैं अब इसे गुर्च रहे नी राता मैं बाइँ कर राद यह लिट्रली अम लोगों को कुछ बता नी चल रहा था यह रास्ते का अब देख रहा आ पता चल रहा है अब कि मैं ट्राइब भी कर रहा हूं तो इस वजय से यहां मेरा कॉंसेंट्रेशन जो पूरा रोड पर है वागी एक हाथ से आना फॉन पकड़ा हूआ है क्योंकि मेरे जो केमरा मेन ना वो पीछे बैटे में असली वाले अच्छो आगे मेरे साथ बैटे में हो थोड़ा साभी अं पता नहीं चला है यह मालिक बैठावाई इसको पता नहीं चला रात वे सो गया था अब बोल रहा है तो कैसी जगह पर आ गए है बोल दे अपने थोड़ा काली वह ऐसे बोलता रहेगा बेस्ती करने में एक्सपर्ट एक नमबर अरे बोल देर तो देख ले बोलने पिछ सर् यह अब मैप लगा था अघ मा कि आगे मिलते हैं ठीक है अ अ को पाई अभी रुकें एक छोटा सा स्टॉप लिया अभी यहां पे रुकें में धाबे में है थोड़ा बहुत बीर है तो मैंने सुचा जलो थोड़ा चट के ऊपर एक छोड़ा सा व्यू देखा देते हैं इतने सुंदर बैली का यह देखो यार बैली है ना कब सुरूत भाई बहुत उचह पहाड़ए यार मलब यार देखो अब कैमरे की नजर से शायेख से इतना नदीख पाय लेकिन यह है कि भुड़ा बहुत तो है अमेज़िनकरही सकते हो बहुत उचह पए बहुत उच्छे पहाड़ है वह पूरा डाउन है इतना हो तुछ पढ़ा है खुली आंकों से जो नजारा देखने को मिलेगा वह प्षाय दे देगा आओ यार वैली बहुत अच्छी है खुब सूरत है टाइम भी बहुत अच्छा हो रहा है आने के लिए और यह जो यह वाली पूरी बिल्डिंग आए इसमें पूरे से भी से वह प्रोट्रक वगरा बहरे जारहें सेव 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 चारो तरह पेड इतने हैं क्या बताँ रड़ बहुत अच्छी व्यूज रास्ते रोड भी कोई खराब निया बहुत बढ़ी आ रोड ऐसा नहीं किया रो बहुत बढ़ी रोड हैं कोई दिकर चलो फिर मिलते हैं यह नीचे आता है और बहुत देखते हैं और चाय वाई जो भी है और उसके बाद इखल रहें आगे को दिखाते नहीं है थोड़े बहुत रस्ते में नजारे बजारे भी यह रस्ते इसलिए दिखाता हूं मैं किया रस्ते में बहुत सा ऐसे वियो होते हैं कि जो मैं देख रहा हूं मिरको अच्छा लगते हैं तो मैं चाता हूं आप लोग भी देखो और आप लोगों को भी अच्छा लगए तो देखो यार पूरी वीडियो देखो चलो फिर मिलते हांगे ओके अब थोड़ा सा आगे गए ही थी कि डरावना सा महौल देखकर लगा कि आगे जाएं या नहीं लोग एक काम करो खुद ही देख लो भाई क्या है क्या है पत्रना की लग रहा है यार पत्र नहीं कि बड़ी बड़ी चट्टा नहीं यार उपर पूरा यह भी लेंड्स लाइन हुआ हुआ है आपे भी ऐ तुम्हार प्रफेक्ट वीडियो बनाओं को मज़ा आगया यहीं पूल तो नहीं टूटा थो अरे हां वही लग रहा हुआ है यही था और हाव पुल पुल टूटने की अब पता नहीं यह वह लोकेशन है या नहीं है लेकिन लग वही लग रहा है वही बड़ावना इंग्ट आखिपर सब्सक्रबार गुम्हार क्यार म matarनीग का यहां पर मनाली का थाव्या hvis मैं डिरामें लग रायर बहुत का नलाग लग्रार est का दानना कॉछ लगता प्रहिस के टार इम यह गतां हो जाता हो भाई कि अब दीखिए नदीस साफ नदीन बलाल को इतना लंबा सफर है अभी भी पाफी बच्छावाइशाट सप्तर किलमेटर तो होगा जाएशाट क्या जादे ही होगा दूस हो रहा है कि कफिल रावत करीब सेंदी रेड़ शांती रेड़ शांती और सांती रेड़ लेकिन आगे चल पड़े यह सोचकर कि यार अभी तो वाटर फॉल भी रह गया है और कुछ एक से दो किलोमेटर के बाद ही इस वाटर फॉल ने मजबूर कर ही दिया कि आगे बढ़ और दिल से आवाज आई डर के आगे जीत है मेरे दोस्त इन रास्तों ने जितना हमें मजब गाड़ी की हो तो हमने डिसाइड किया कि आप कहीं रुपकर पहले गाड़ी को दुलवाएंगे और तभी आगे बढ़ेंगे तो बस क्या था रुप गए गाड़ी को दुलवाने के लिए करी दिन काफी देर जार गाड़ी चल रहे थे हम लोग बहुत देर से स्थाथ बहुत गंदी और लखिए तो भी एक मिला है वाशंग सेंटर यह पर गाड़ी दुलवाते हैं आप गपल साभशार रहा हमसे से आपके यार वह और वह जाता है तो इसलिए ट्राइप कोई दिक्कत नी है अपी काड़ी दुलवाते हैं अंदर ही बैठे रहेंगे बाहर से दुलवाएगी मैंने पूछ लिया हम से बोगने कोई दिक्कति यह अब अंदर ही बैठे रहा हम धो देंगे है यह अब अब तुलिए बोट देंगे पर फिर टेंपो ट्रेवल लें आपड़ा है अब आपड़े बाही अमारे प्लाइनिंग तो भी यह मोटर होम लेनेगी भाग जने गुंदे रहे हैं के बेड़े सोतारो पीचा है तो देखते हैं क्या होता है कि अप्या लगा है तो अ बाइग के बाइगाड़े दुल रही है इंटर भी लग रहा ऐसा लग रहा पता नहीं कितना प्रणा वाटर पॉल के निचे बैठेवे हैं आम लोग पाम निगेता है पुठी ग्रे एनॉन एनॉन अब जब इन रास्तों पट चाल ही रहें हैं तो क्यों न आज का रूट मैप ही डिसकस कर लिया जाएं तो आज का रूट मैप है हम लोगों ने आज की जरनी स्टार्ट करी शोबा कॉटेट से फिर बैरोग राही घाट लाफू माटियाना अकंतवारी वाटरफॉल नरकंडा रामपूर जियोरी कर्चम सांगला और अभी हमें जाना है चिटकुल अब मंजिल का नाम चिटकुल हो तो दिल कहां मानने वाला है तो बढ़ते गए आगे और इस सफर ने हमारे दिल को तोड़ा नहीं चितना आगे बढ़ते जाते सदन वियो हमें और मजबूर करते कि राही अब रुकना नहीं बढ़ते जाना है थोड़ा आगे गए और इस वाटरफॉल ने जो ब्रेक मानने पर मजबूर किया है उस एक्साइटमेंट को आप अब देखेंगे करने के ले बातरफाल से किता कर देखो ड़क पर मजबू। खगा बुका बुका रहां ता ता या घप हो ता या ता या तेली वाली ततईया है तू बाकी यह लिख दिख देल वाटरपॉल जाह को तक तगरा है इस रस्ते में उपट जाह देली वाटरपॉली वाटरपॉली तब से तो यह अम लोग ना रस्ते रस्ते में जंबरें तो आवे वह वह बील नी आ दा जारों के ना बड़ा है यार यह वाटरपॉल यह बहुत बड़ा है और भाल पहाद के पीच में नदी वहती भी करसा भी लग रहा है और हमारी टीम पूरी खड़ी है वापे मझे अग्री आजारों के यार बारिशानी जालू हो गई भाई बुन्दा बांधी हो रही है थोड़ी होई नहीं जब तक आमारे पास गाड़ी है तो कम सब बारिश से भीगने का तो डर है नहीं आई आइस आइसा फील करते वे थोड़ी बात अब कैसे लग रहा यह थोड़ा है यह पता है कहां होगे खिलारी मैं दिखाता हूं इसको यह तुपकी पे खड़ाया अगर गिर गाएगा तो क्या होगा लेकिन यारी पाड़ी लोंड है डरते वरते नहीं है आप लग रहा है कि रस्ते अच्छे होंगे और स्वाने होंगे यह हम लोग इतना पोज बना रहे हैं तब से पूरी कि इह यह इसने बड़े मुस्किलर जो मेरी बोट। यह सो चीए है अधिरो और यह हम पुरारी मैं बैटे बैटू और हम यह पुर। चलो भाई बैटआ छलो जली बैटेवा सबीता है यह था दे साल झाल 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 यह बाइज सबसे हैं एज फूब फिलिंग वाइज साफ उन्हां थे बोग फिलेंगे वाइज लग रहा है यह लग रहा है व्यूंदेखो यहार किसा अच्छा है रे वहार जो एक फूरा मुझे लग मिछ ये दा फूरा शायद से बर्फिला पाहर होगा तो इसमर्प तो बढती होगी बर्फिला पाहर ओगा तो इसमजे से यह पेड़ू भी जादा है यार क्या प्रीलिक ल Boss आइट यहां चपर्दस्त वू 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 यहां से अभी वू वू कर्चम वांग्टू पावर हाउस कोई गैस कर सकता है कि क्या होने वाला है आगे मैं बताता हूं सफर अच्छा चल रहा था सुंदर सुंदर वादियों के बीद से निकल के बसमन में एक ही ख्वाइश थी कि जल से जल मंजिर पर पहुंच जाए पर शायद भूले को कुछ और ही मंजिर था बोलते हैं कि चिटकुल में श्रीकृष्ण भगवान जी का सबसे उचा मंदिर है खुली वादियों में बरफ से धगे पहाड़ों के बीज तो मन तो था ही बेताब फॉन पावर बैंक सब डैट हो गए अब लास्ट फुटेज मंदिर तक ही है उसके बाद सारी बैटरी डैट हो गई थी फिर भी हमने सोचा था कि चलो कोई बात नहीं कूरी राद बैटरी चार्ज करेंगे और सुबह चल पड़ेंगे चिटकुल के लिए लेकिन होटल में खाना खाने के लिए रुके सोचा यहां बैटरी चार्ज कर लेंगे पर वहां भी लाइट का बड़ा प्रॉब्लम था तो नहीं कर पाए बैटरी चार्ज और होटल के और ने बदाए कि चिटकुल तो आप लोग चाही नहीं पाओंगे हम तो शौक डो गए और पूशने पर पता चला कि चिटकुल के लिए आर्मी जाने नहीं दे रही है इस कुरोना की वज़े से आर्मी ने चिटकुल जाने के रास्ते को बंद कर रखा है तो बस क्या था यह सुनते ही मोड़ तो ऐसा जिद्धी है तो बस मन में एक विश्वास लेकर अगली बार का सपना लेकर आ गए वहां से वापस पता है आपको भी बुरा लग रहा होगा कि कि पास आकर ऐसा हुआ जिगर के चलो अभी तो बहुत कुछ बागी है इंजॉय आपका खतम नहीं होने देंगे आप यहां से एक और नई जन्नी शुरू करेंगे और जो भी हमें दिखेगा हम आपको भी दिखाएंगे क्योंकि इन वादियों पर सब का हाग है तो बने रहो यार जरनी में और मिलते हैं आपको कल सुवे और मजबूत होकर और सुरज की तरह चमकते हुए क्यांकि अब भी तो पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त तब तक के लिए जय भूले